Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन। तो यहाँ पर एक बात मैं बता दूं पहले आपको, क्वेश्चन नंबर नाइन, टेन और इलेवन ये तीनों जो हैं एक तरह के हैं और ये तीनों क्वेश्चन जो हैं एग्जैक्टली वैसे ही हैं जैसे क्वेश्चन नंबर थ्री था। तो क्वेश्चन नंबर थ्री को मैंने सॉल्व किया था तो उसमें दो मेथड बताए थे, फर्स्ट सेकेंड। यदि आपने देखा होगा तो आपको पता होगा कि दोनों मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। तो यहाँ पर जो है मैं नाइन, टेन और इलेवन में तीनों में अलग अलग अल्टरनेटिव वे में यूज करूंगा। इसमें जो है मेथड वन से सॉल्व करूंगा और टेन को मेथड टू से और इलेवन को मेथड नंबर वन से। ओके, तो आप जो है समझ जाएंगे कि कैसे मतलब कि अलग अलग मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं। तीनों जो है एग्जैक्टली सेम है, समझिए, ध्यान दीजिएगा। सॉल्व करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन। तो बोला है जो दिया हुआ पहले उसको लिख लीजिए। तो given that given that SP of SP of 10 pens 10 pens is equal to CP of 14 pens, ये आपका गिवन है। तो यहां पर क्या करेंगे, पहले आप CP of one pen मान लेंगे। मान लीजिए कि वन पेन का जो CP है वो वन रुपीज है। तो let CP of one pen be one rupees. अब यदि आपने एक पेन का जो सीपी है वो वन रुपीज माना है तो सीपी ऑफ फोर्टीन पेन्स का जो सीपी होगा वो क्या हो जाएगा, it implies यहाँ पे हो जाएगा CP of fourteen pen is equal to हो जाएगा क्या, फोर्टीन रुपीज, है कि नहीं। फोर्टीन पेन्स का जो सीपी हो जाएगा फोर्टीन रुपीज हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या बोला है कि फोर्टीन रुपीज का जो भी सीपी होगा वह इक्वल है SP of ten pens. It implies यहाँ पे आप निकाल सकते हैं कि SP of ten pens is equal to ये भी जो है फोर्टीन रुपीज के बराबर होगा, है कि नहीं। सीपी ऑफ फोर्टीन पेन्स का प्राइस है वन फोर्टी रुपीज, तो एसपी ऑफ टेन पेन्स भी हो जाएगा फोर्टीन रुपीज। यहां से आपको जो है दोनों को इक्वल करना करने के बारे में सोचना है। मतलब कि सीपी ऑफ फोर्टीन पेन्स का प्राइस हो गया फोर्टीन रुपीज और एसपी ऑफ टेन पेन्स का फोर्टीन रुपीज। तो यहाँ पर ये जो टेन पेन्स दिया है, ये जो टेन सॉरी यहाँ पे फोर्टीन पेन्स दिया हुआ है, यहाँ पर टेन पेन्स दिया हुआ है, तो इनके नंबर्स को इक्वल करने के बारे में सोचना है। यदि इनको इक्वल कर लिए तो जो सीपी निकलेगा इक्वल नंबर ऑफ पेन्स का, उसका यूज करके आप जो है गेन परसेंट निकालोगे। बस यहाँ पर यही कॉन्सेप्ट है मेन। तो यहाँ पे फोर्टीन मेन्स फोर्टीन पेन्स और टेन पेन्स का क्या कर सकते हो आप, एलसीएम ले सकते हो और इनके एलसीएम को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो।
मतलब कि आप इनको इक्वल करने के लिए या तो एक पेन का भी निकाल सकते हो यहाँ से, एक पेन का निकालोगे तो डिवाइड करके हो जाएगा, यहाँ पे वन रुपीज़ आ जाएगा और टेन पेन्स में से वन पेन का निकालोगे तो फोर्टीन अपॉन टेन हो जाएगा, ये भी कर सकते हैं। तो हम वन पेन का ही निकाल लेते हैं, क्या दिक्कत है। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं C P of fourteen pen दिया है फोर्टीन रुपीज़, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, we have we have C P of C P of one pen, one pen हो जाएगा कितना, फोर्टीन अपान फोर्टीन, मतलब कि कैसे हो जाएगा, यहाँ पे मिलेगा वन रुपीज़। तो मतलब वही आएगा जो यहाँ पर हमने निकाला था, वन पेन का कितना है वन रुपीज़। यहाँ से ये कैसे निकाला हमने, इस वाले इक्वेशन का यूज करके हमने निकाला है, इसका यूज करके हमने यहाँ पे सॉल्व किया, इतना आ गया। अब इसका यूज करेंगे, S P of ten pens equal to fourteen rupees, then S P of one pen equal to क्या हो जाएगा, फोर्टीन अपॉन टेन हो जाएगा। फोर्टीन में टेन से डिवाइड करना पड़ेगा, इतना रुपीज। मतलब ये कैसे कर लीजिए, टू फाइव टेन एंड टू सेवन जा फोर्टीन, मीन्स मिल जाएगा सेवन अपॉन फाइव रुपीज। अब यहाँ पर सीपी ऑफ वन पेन और एसपी ऑफ वन पेन निकल चुका है। अब आप यहाँ पर गेन परसेंट निकाल सकते हैं, तो गेन परसेंट आप निकाल सकते हैं यहाँ पर। So gain percent equal to हो जाएगा गेन, यहाँ पे क्या करते हैं गेन अपान मतलब S P minus C P upon C P में डिवाइड करके हम मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड से, राइट। क्या हो जाएगा, एसपी कितना है, एसपी आपका है seven upon five minus CP कितना है one rupees whole upon CP कितना है वन रुपीज, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। यहाँ पर सॉल्व करिए तो मिलेगा आपको seven minus five upon five whole upon one है तो वन को हटा दीजिए, छोड़ दीजिए वैसे ही, इन टू हंड्रेड हो जाएगा। फाइव वन फाइव और यहाँ कटेगा फाइव टू टेन ट्वेंटी, और यहाँ माइनस करिए, देखिए सेवन माइनस फाइव कितना टू आ जाएगा, टू टू जब फोर, मतलब आ गया फोर्टी परसेंट। मतलब गेन परसेंट जो होगा वो होगा forty percent. This is your answer. एक बात यहाँ बता दूं मैं कि यहाँ पर आप जो है, मैंने यहाँ पर एक पेन का कॉस्ट प्राइस और एक पेन का selling price निकाला है, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक नहीं बल्कि कुछ और भी नंबर्स का निकाल सकते थे, मतलब दोनों को बस इक्वल करना था। तो यहाँ पर यदि 14 पेन्स का दिया था और 10 पेन्स का दिया था तो इनका एलसीएम निकाल लो पहले आप। एलसीएम निकालने का मतलब कि आप जो है ऐसे लिख लो पहले 14 कामा टेन, एलसीएम निकालेंगे तो क्या निकलेगा, टू सेवन जा टू फाइव जा, फिर सेवन वन जा फाइव और ये हो जाएगा फाइव वन वन, मतलब आ जाएगा फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव टू जा सेवेंटी। सेवेंटी आप ला सकते थे यहाँ पर, मतलब कि आप यहाँ पर ले सकते थे सीपी ऑफ, मतलब एक अल्टरनेटिव ये बता रहा हूँ कि अल्टरनेटिवली क्या आप मान सकते थे।
अल्टरनेटिवली मान सकते थे आप CP of CP of fourteen से आप निकाल सकते थे, सत्तर कैसे आएगा, फोर्टीन का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे तो सत्तर सेवेंटी आएगा, फाइव टाइम्स, तो फोर्टीन फाइव जा, तो यहाँ पे हो जाएगा सेवेंटी पेंस का जो सीपी होगा वो हो जाएगा फोर्टीन सेवन जा सेवेंटी, मतलब कि सेवेंटी रुपीज़, ठीक है। दोनों मल्टीप्लाई कर देते हैं, फोर्टीन पेंस में फोर्टीन मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, फाइव से, तो यहाँ भी फोर्टीन मल्टीप्लाई करना था फाइव से, तो सेवेंटी रुपीज़ आ जाता। फिर उसके बाद से S P of seventy pence भी निकालना पड़ता, तो C C S P of ten pence दिया हुआ है तो सेवेंटी पे निकालने के क्या करेंगे, सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो सेवन इंटू जीरो सेवेंटी हो जाएगा, सेवन इंटू फोर्टीन कितना हो जाएगा, नाइन्टी एट। अब इन दोनों का यूज करके, ये सीपी यूज करके और एसपी ये वाला यूज करके आप गेन निकालोगे तो इतना ही आएगा फोर्टी परसेंट। जैसे मैं यहाँ पे आपको निकाल के दिखा दूँ तो गेन परसेंट यदि आप निकालोगे यहाँ पर तो मिलेगा आपको ninety eight, S P minus S P minus ninety eight में से माइनस करेंगे सेवेंटी और डिवाइड कर देंगे कितना से, सेवेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, जीरो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ पर, और ये घटेगा तो कितना मिलेगा नाइन्टी एट सेवेंटी में से तो मिलेगा एट, और यहाँ पे नाइन में से सेवन जाएगा टू मिलेगा, twenty eight upon seven into यहाँ बचेगा टेन, सेवन जाए सेवन, सेवन फोर जो ट्वेंटी एट, और देखिए फोर टेन जा क्या हो जाएगा, फोर सॉरी फोर टेन जा, फोर टेन जा हो जाएगा फोर्टी, तो फोर्टी परसेंट यहाँ भी आ गया है कि नहीं। तो आपको यही ध्यान देना है कि आप इक्वल नंबर ऑफ पेन्स का सीपी और एसपी बस निकाल करके सॉल्व कर लीजिए, गेन परसेंट निकाल लीजिए, एकदम इक्वल आंसर आएंगे, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से सॉल्व करिएगा। Thank you so much for watching, like कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कुछ ना कुछ लिखिए। बाय।